आज का हमारा निबंध जो है वह है राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त जी के ऊपर। तो इन्होंने भारत भूमि की उदार और सहिष्णु छवि को अपनी पंक्तियों में उतारते हुए कहा है कि भारत माता का यह मंदिर, समता का संवाद यहाँ, सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। भारत भूमि की महानता उसकी विशाल जनसंख्या अथवा भूक्षेत्र के कारण नहीं, अपितु उसकी भव्य और अनुकरणीय उदार परंपराओं का कारण रही है। आचार, विचार, चिंतन, भाषा और वेशभूषा की विविधताओं को राष्ट्रीयता के सूत्र में पिरोकर भारत ने मानवीय एकता का आदर्श प्रस्तुत किया। धर्म के तत्व क्या हैं, देखो ये सब धर्म के तत्व उन्होंने बताए। भारतीय मान्यता के अनुसार धैर्य, क्षमा, आत्मसंयम, चोरी ना करना, पवित्र भावना, इंद्रियों पर नियंत्रण, बुद्धिमत्ता, विद्या, सत्य और क्रोध ना करना, ये धर्म के दस लक्षण बताए हैं। सभी धर्म इनको अपना आदर्श और अपना अंग मानते हैं। महाभारत में कहा गया कि जो सब धर्मों को सम्मान नहीं देता वह धर्म नहीं अधर्म है। मनुष्य को मनुष्य का गला काटने की दुष्प्रेरणा, दूसरों का घर जलाने की और नारियों के अपमान की कुशिक्षा अधर्म है और ईश्वर का घोर अपमान है। धर्म और संप्रदाय, धर्म और संप्रदाय की बात कर रहे हैं कि धर्म अत्यंत व्यापक विचार है। इसमें मानवता के श्रेष्ठ विचार और भाव निहित हैं। धर्म किसी एक व्यक्ति के उपदेश या शिक्षाओं को नहीं कहते हैं। किसी एक ही महापुरुष, पैगंबर या अवतार के उपदेशों से संप्रदाय बनते हैं, धर्म नहीं बनते हैं। तो वैदिक धर्म या सनातन धर्म संसार का आदि धर्म है, प्राचीन आदि यानी पुराना धर्म है। यह किसी पुरुष विशेष के उपदेश, शिक्षा और संदेश पर आधारित नहीं है, यानी किसी एक व्यक्ति पर आधारित नहीं है। इसकी अनेक शाखाएं और उपशाखाएं हैं। बौद्ध, जैन, सिख आदि संप्रदाय इसी से विकसित हुए हैं। विदेशी आक्रमणकारियों के साथ भारत में इस्लाम और ईसाई धर्मों का आगमन हुआ। भारत में सांप्रदायिकता की समस्या भारत के मूल सनातन धर्म तथा अन्य संप्रदायों के वैचारिक अंतर से संबंधित है, यानी कि विचारों में अंतर पाया जाता है सभी में। अलग-अलग धर्मों के अलग-अलग विचार होते हैं और यही होता है वैचारिक अंतर। सांप्रदायिक कट्टरता के कारण अपने ही संप्रदाय को अच्छा मानना, खुद को ही अच्छा मानना, दूसरों को अपना धर्म मनाने के लिए बाध्य करना, ये सब सांप्रदायिकता में आते हैं।
सांप्रदायिकता का क्या मीनिंग है कि दूसरों को बलपूर्वक अपना धर्म मनवाना। भारत में यह समस्या हिंदू और इस्लाम धर्म के बीच सांप्रदायिक द्वेष के जहर को इस देश ने शताब्दियों से झेला, यानी काफ़ी शताब्दियां हो गई हमें ये सब झेलते हुए। उन्नीस सौ सैंतालीस की यदि बात करें तो उस समय भी खून की होली खेली गई थी, जो आज भी हर समय हमें दिखाई देती है। इसका परिणाम क्या होता है? ये सब परिणाम उसके होते हैं और करोड़ों रुपए की संपत्ति का नाश भी हमारा हो जाता है। इसी तरह से आप देखो कि सांप्रदायिक दुराग्रह ने तो सुकरात को जहर परोसा था, ईसा को सूली पर चढ़ाया था और गांधी जी के जिगर में गोली उतारी है। संतों और साहित्यकारों के उपदेश। भारत के संतों, फकीरों, साहित्यकारों ने सदा सांप्रदायिक एकता का संदेश और उपदेश दिया है। सबसे पहले संत कबीर हैं जिन्होंने हिंदू तथा मुसलमानों को धर्म का मर्म ना समझने के लिए फटकारा, डांट पिलाई, फटकारा। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रही माना, आपस में दो लर लर मोए, मरम न काहू जाना। इसी प्रकार सांप्रदायिक एकता का उपदेश देने वाले संतों की एक लंबी श्रृंखला है। इस श्रृंखला के सर्वश्रेष्ठ पक्षधर महात्मा गांधी को कौन नहीं जानता। इकबाल ने कहा कि मजहब कभी आपस में बैर करना नहीं सिखाता। मजहब कभी आपस में बैर करना नहीं सिखाता। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। Hindi है हम, वतन है हिंदोस्तां हमारा। अकबर इलाहाबादी तो दशहरा और मुहर्रम के साथ साथ मनाने की कामना किया करते हैं। मुहर्रम और दशहरा साथ होगा, निबाह उसका हमारे हाथ होगा, खुदा की ही तरफ से है यह संयोग इत्यादि। इस तरह की बातें कही जाती हैं। सच्चा धर्म क्या है और उसकी शिक्षा। सच्चा धर्म मानवता है, धर्म बैर नहीं सिखाता, वह तो एकता की शिक्षा देता है, क्योंकि सभी मनुष्य एक ही ईश्वर की संतान हैं। धर्म की मित्रता की शिक्षा देता है, शत्रुता की नहीं। कभी भी शत्रुता की शिक्षा धर्म नहीं देता है। उपसंहार में क्या लिखेंगे कि आज देश को सांप्रदायिक सद्भाव की अत्यंत आवश्यकता है। अंतर्राष्ट्रीय शक्तियाँ और द्वेषी पड़ोसी हमें कमज़ोर बनाने और विखंडित करने पर तुले हुए हैं। ऐसे समय में देशवासियों को परस्पर मिलजुल कर रहने की परम आवश्यकता है। मस्जिद मंदिर के नाम पर लड़ते रहने का परिणाम देश के लिए बड़ा घातक हो सकता है। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में बदनामी भी होती है देश की, अर्थतंत्र पर भारी बोझ पड़ता है। अतः हम प्रेम और सद्भाव से रहें तो कितना अच्छा है। आज का हमारा निबंध।